Hello friends and welcome back to my channel Deep computer education. Friends, आज की क्लास में हम advanceexcel में VLookup के साथ IF function का प्रयोग करना सीखेंगे। तो आइए चलते हैं, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पर यहाँ पे फोर टेबल्स दी हुई हैं, जिसमें कुछ एम्प्लॉय के कोड्स हैं, उनके नेम है, उनकी डिपार्टमेंट है और उनकी सैलरी दी हुई है। ये डेटा थोड़ा बड़ा भी हो सकता है, जो कंपनीज का डेटा होता है उनका टेबल बहुत बड़ा होता है, तो ये एग्जाम्पल के लिए आप समझ सकते हैं इससे। और हमें यहाँ पे निकालना है कि जैसे ही हम यहाँ पे एम्प्लॉय का कोड नेम टाइप करें तो उनका नेम, डिपार्टमेंट और उसकी सैलरी जो है वो ऑटोमेटिकली हमें फाइंड आउट हो जाए। जैसे कि मैं यहाँ पे अभी एम्प्लॉय कोड को चेंज करूँगी, मैंने यहाँ पे कर दिया E zero zero four and press कर दिया मैंने एंटर। तो देखिए E zero zero four employee code के थ्रू इसने ऑटोमेटिकली फर्स्ट टेबल से उसका नेम यानी कि सुधीर मिश्रा, डिपार्टमेंट और उसकी नेट सैलरी ऑटोमेटिकली इसने फाइंड आउट कर ली है। तो इसी तरह से हम आज VLookup के साथ IF function का प्रयोग करके ये आपको सिखाने वाले हैं। यहाँ पे मैं इसको डिलीट कर दूंगी, पहले हम यही रूल अप्लाई करेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं इन थ्री कॉलम्स को सिलेक्ट कर लूंगी, थ्री ब्लैंक कॉलम्स को, ये मैंने सिलेक्ट कर लिए। इसके बाद मैं प्रेस करूंगी इक्वल्स टू, यहाँ पे हम लगाएंगे सबसे पहले VLookup का फॉर्मूला। लुकअप वैल्यू में हम ले लेंगे एम्प्लॉय कोड, इसे फिक्स करा देंगे हम बाय F4 की से, कॉमा। अब हम यहाँ पे इफ कंडीशन लगाने वाले हैं और हम मल्टीपल इफ कंडीशंस लगाएंगे। लॉजिकल टेस्ट में फिर से हम ये वाली सेल ले लेंगे D16, इसे हम F4 की से फिक्स कराएंगे। इक्वल्स टू है, अब हम अपना टेस्ट देंगे, लॉजिकल टेस्ट, इक्वल्स टू है D2 to D5 के, इसे भी हम फिक्स कराएंगे। तो वैल्यू इफ ट्रू में ये किस टेबल से फाइंड आउट करें, इसी टेबल से, F4 की से फिर से इसे फिक्स कराएंगे, देन कॉमा। अब हम वैल्यू इफ फॉल्स नहीं देंगे यहाँ पे, हम फिर से इफ कंडीशन लगाएंगे, देन फिर से हम ये वाली सेल ले लेंगे D16, इसे F4 की से हम फिक्स कराएंगे। इक्वल्स टू है employee code N002 to N004 के, इसे भी हम फिक्स कराएंगे, कॉमा, वैल्यू इफ ट्रू में देन ये इसी टेबल से फाइंड आउट करें, फिर से हम फिक्स करा देंगे, कॉमा। अगेन हम यहाँ पे लगाएंगे इफ कंडीशन, ब्रैकेट ओपन, फिर से हम ये वाली सेल ले लेंगे D16, F4 की से इसे हम फिक्स करा देंगे, इक्वल्स टू हम ले लेंगे D nine to D twelve and F four की से हम इसे फिक्स करा देंगे, कॉमा वैल्यू इफ ट्रू में ये इसी टेबल से फाइंड आउट करें, यहाँ पे हम इसे फिर से फिक्स करा देंगे। अदरवाइज वैल्यू इफ फॉल्स में इसे इस टेबल से, यानी कि लास्ट टेबल जो हमारा फोर्थ टेबल है, इससे इसे वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो हम फुल टेबल यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। ये हमारा लास्ट टेबल है और इसे भी F4 की से फिक्स कर देंगे। देन ब्रैकेट हम क्लोज कराएंगे, यहाँ पे थ्री ब्रैकेट्स हैं, कॉमा। अब VLookup में हम कॉलम इंडेक्स नंबर देंगे, कर्ली ब्रैकेट्स ओपन करेंगे एंड कॉलम इंडेक्स हम यहाँ पे देंगे। एम्प्लॉय कोड का जो कॉलम है वो फर्स्ट कॉलम है, तो नेम, डिपार्टमेंट एंड सैलरी का हुआ second, third and fourth column जो कि फाइंड आउट करना है। तो second, third and fourth column, curly bracket close, comma. Range lookup में ट्रू है अप्रोक्सीमेट मैच के लिए एंड फॉल्स है एग्जैक्ट मैच के लिए, तो हम यहाँ पे जीरो दे सकते हैं फॉर एग्जैक्ट मैच यानी कि false. And bracket close, bracket close कराने के बाद हमें प्रेस करना है अपने कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट एंटर की को, तो हम यहाँ पे प्रेस करेंगे कंट्रोल शिफ्ट एंटर की को। तो देखिए यहाँ पे इस एम्प्लॉय कोड से इस एम्प्लॉय की डिटेल ऑटोमेटिकली यहाँ पे निकल के आ गई है। ई जीरो जीरो फोर में आप चेक कर सकते हैं सुधीर मिश्रा है, एडमिन उसका डिपार्टमेंट है और उसकी नेट सैलरी है सिक्सटीन थाउजेंड। ऐसी अगर मैं यहाँ पे चेंज करूंगी एम्प्लॉय कोड, जिसकी मैंने यहाँ पे कर दिया एन जीरो जीरो थ्री एंटर, तो देखिए Deepti Agarwal EDP and twenty six thousand. फिर से मैंने यहाँ पे चेंज कर दूंगी एस जीरो जीरो थ्री, देखिए अबीर दत्ता सेल्स एंड ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। तो इस तरह से अगर आपने आपकी कंपनी में आपके बॉस ने कहा है कि आपके पास कुछ डेटा है, ये टेबल्स हैं और आपको एम्प्लॉय कोड से इनकी डिटेल्स जो है वो मेरे को दिखानी है, तो आप अपने बॉस को इस VLookup plus लॉजिकल फंक्शन के थ्रू इम्प्रेस कर सकते हैं और अपने काम को आसान बना सकते हैं। और एक कंडीशन इसमें एक और है, अगर ये टेबल्स, अभी आपको ये टेबल्स शो हो रही हैं एक ही शीट पे, एक ही वर्कशीट पे आपको ये फोर टेबल्स शो हो रही हैं और इसी वर्कशीट पे हमने रिजल्ट को फाइंड आउट कर रहा है। अगर आपके टेबल्स डिफरेंट डिफरेंट शीट्स पे हो तो, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि ये मैंने बना रखा है, आपके पास फर्स्ट टेबल शीट टू पे है, Then sheet three पे सेकंड टेबल है, sheet फोर पे आपके पास थर्ड टेबल है और sheet फाइव पे आपके पास फोर्थ टेबल है और ये सेम डेटा है। और आपको इसी लास्ट यानी कि फिफ्थ sheet पे फाइंड आउट करना है ये रिजल्ट, यानी कि कोई भी आप एम्प्लॉय कोड का नेम डालें और सेम नेम, डिपार्टमेंट और नेट सैलरी आपको फाइंड आउट हो जाए। तो हम इसको भी आपको दिखाते हैं। इसके लिए यहाँ पे आपको फिर से ये कॉलम सिलेक्ट कर लेने हैं, प्रेस करना है equals to VLookup, lookup value में फिर से ये आपको वैल्यू दे देनी है, F4 की से देन आपको इसे फिक्स कराना है, कॉमा इफ कंडीशन आपको देनी है, लॉजिकल टेस्ट में फिर से ये सेल F4 की से फिक्स कराइए इसे, इक्वल्स टू इक्वल्स टू अब आपको आपकी फर्स्ट sheet पर जाना है जो कि sheet टू पे है, इसके है, इसे आप यहाँ पे फिक्स करा दीजिए। देखिए sheet टू ऑटोमेटिकली ये फाइंड आउट कर रहा है क्योंकि हम sheet टू पे गए हैं, कॉमा तो इसी टेबल से फाइंड आउट करना है वैल्यूज को, ये हमारे डेटा को, फिर से इसे फिक्स कराइए, कॉमा फिर से हम इफ कंडीशन यहाँ पे देने वाले हैं और हम फिर से जाएंगे अपनी फिफ्थ टेबल पे, देन लॉजिकल टेस्ट में हम फिर से ये वाला सेल दे देंगे और इसे हम यहाँ पे F4 की से फिक्स कराएंगे, इक्वल्स टू अब हम जाएंगे यहाँ पे थर्ड sheet पर, फिक्स कराइए, कॉमा वैल्यू इफ ट्रू में देन इसी टेबल से फाइंड आउट करना है हमारा डेटा, फिक्स कराइए इसे भी, देन अगेन आपको इफ कंडीशन देनी है, ब्रैकेट ओपन, फिर से आप जाइए अपनी फिफ्थ sheet पे एंड फिर से आपको एम्प्लॉय कोड की ये सेल जो है वो दे देनी है। यहाँ पे कोई सा भी एम्प्लॉय कोड हो सकता है, इक्वल्स टू होगी। अब जाइए अपने आप फोर्थ sheet पे, इसे F4 की से आप फिक्स कराइए, कॉमा वैल्यू इफ ट्रू में इसी टेबल से फाइंड आउट करना है, F4 की से फिक्स कराइए, कॉमा देन आप जाइए लास्ट आपकी फिफ्थ sheet पे और इस अदरवाइज इस टेबल में से आपको फाइंड आउट करना है, फिक्स करा दीजिए बाय F4 की, एंड इसे आप अब ब्रैकेट क्लोज कराइए, then comma column index number में आप कर्ली ब्रैकेट फिर से ओपन करिए, आपको चाहिए two comma three comma fourth column, curly bracket close, comma zero for exact match, bracket close and press control shift enter key.
अब डब्ल्यू डब्ल्यू फोर हमने एम्प्लॉय कोड डाला, उससे नेम आ गया Ritu Kumari, department admin and net salary fifteen thousand. आप इसको चेक भी कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे इसे चेंज कर देंगे फिर से ई ज़ीरो ज़ीरो वन, तो देखिए फिर से चेंज हो जाएगा दीपक कुमार अकाउंटेंट ट्वेंटी टू थाउजेंड। इसे हम यहाँ पे आके चेक करेंगे तो देखिए सिमिलर रिजल्ट है पहले की तरह, बट इसमें हमने डिफरेंस क्या था, पहले जो हम निकाल रहे थे sheet वन पे जैसे हमने करा था वो हमारी सिमिलर sheet पर हमारे टेबल्स थे और यहीं पे हम अपना रिजल्ट जो है वो फाइंड आउट कर रहे थे। और सेकंड जो हमने कंडीशन आपको बताई उसमें आपकी जो टेबल्स थी वो आपकी डिफरेंट डिफरेंट शीट्स पर अवेलेबल थी और आपका रिजल्ट आप आपकी लास्ट sheet पे फाइंड आउट कर रहे थे। तो अब आप VLookup और IF function के जरिए अपना काम आसानी से कर सकते हैं और आप कंपनी में अपने बॉस को ये डेटा बिना समय गवाए फाइंड आउट करके दे सकते हैं, जिससे आपका बॉस आपसे इंप्रेस हो जाएगा और आपकी सैलरी में भी इंक्रीमेंट आप पा सकते हैं। तो ओके फ्रेंड्स, आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। आपको आज का वीडियो पसंद आया तो please like, share and comment this video and subscribe to my channel.